पीपल एंड हिस्ट्री के लेटेस्ट बाइग्रफी अलर्ट के लिए बेल आइकॉन दबाना ना भूलें यह कहानी है एक ऐसी अभिनेत्री की जिसे ढूंडा तो देवानन ने था लेकिन यह बनी सुनील दत और नर्गिस दत की पहली भहू नाम रिचाश शर्मा रिचाश शर्मा हिंदुस्तान में पैदा हुई लेकिन उसके बाद अपने माता पिता के साथ अमेरिका चली गए जब यह नाइन सांडर में पढ़ रही थी तब यह हिंदुसान लौट कर आएं और द्यवानन साब से मिलकर इस लड़की ने इच्छा जाहिर की कि वो इनकी फिल्म की हेरोइंट बनना चाहती है देव साब ने कहा कि जब तुम बड़ी हो जाओगी तब जरूर मैं तुम्हारी एच्छा पूरी करूँगा फिल्म आई हम नौजवान सन 1985 की ये फिल्म थी उसके बाद आई अनुभव, इंसाफ की आवाज, सड़क छाप, आग ही आग, पर इसी बीच अपने जवाने के मश्यूर अभीनेता, सुनील दत और मश्यूर अभीनेतरी, नर्किजदत का बेटा, संजदत भी फिल्मों में सुर्खियां बटो रहा था कुछ लोगों का मानना है कि संजदत और रिचा शर्मा की मुलाकात अमेरिका में हुई थी, जब संजदत अपने ट्रीट्मेंट के ले गए थे हानक ये बहुत से लोग ये कहते हैं कि मुलाकात तो हिंदुस्तान में ही हुई थी, एक फिल्म के मुहूरत पर रिचा शर्मा ने बंटी बहल के साथ काम किया, रेखा और अनिलकपूर के साथ काम किया, यहां तक कि शेकर सुमन भी इनके को स्टार रहे पर संजिदत के साथ इनका रिष्टा अलग ही बना, संजिदत इनके पीशे पड़े रहे और कहा कम असकम डेट पर तो चलो, यह लड़की मान गई, धीरे धीरे दोस्ती प्यार में तब्दील हुई और संजिदत ने कह दिया कि रिचा में तुम से शादी करना चाहता हूँ रिचा शर्मा ने शुरू में ना हां कहा और ना ही ना, पर एक दिन मौका निकाल कर संजिदत पहुंच गया अमेरिका, माँ पर रिचा शर्मा के माता पिता से मिले और कहा कि मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ, धीरे धीरे बात पक्की हुई और इस शादी से बड़ी नियारी सी बच्ची का जन्म हुआ, जिसका नाम रखा गया त्रिशला दत, शादी सन 1987 में हुई थी, त्रिशला का जन्म हुआ सन 1988 में और सन 87 के बाद लिचा शर्मा ने फिल्मों को अलविदा कह दिया था, बेटी के पैदा होते ही नए मम्मी बापा को एक बड़ सी सरजरीज हुई, रिचा शर्मा अपनी बेटी त्रिशला के साथ अमेरिका रही और संजदत हिंदुस्तान लोट आये थे, हिंदुस्तान में ये फिल्मों में काम कर रहे थे, इक सर अमेरिका आना जाना होता था, पर इसी बीच एक बहुत बड़े हिरोईन के साथ संजद संजदत भी तूटा हुए थे, और ये दोनों अलग-अलग रस्तों पर चलने को मजबूर हो गए, डिवोस्स फाइल किया गया, जिसने रिचा शर्मा को पूरी तरह से तोड़ दिया, 10 दिसंबर सन 1996, वो दिन मन कर आया, जब रिचा शर्मा ये दुनिया छोड़ चल बसी, एक आखरी बार संजदत जरूर इन से मिलने के लिए गए थे, पर तब तक बहुत देर हो चुकी थी, उसके बाद लड़ाई हुई, कि तरिशला संजदत अपने नानी नाना के पास रह शर्मा इस दुनिया का छोड़ चल बसी थी, अजब किस्मत की ये दास्ता है, कि जब लगा कि सब अच्छा है, तभी सब बिगड़ गया।